आज Samad's Kitchen में बनाते हैं चिकन की बहुत आसान और झटपट रेसिपी। न मसाले बनाने का झंझट है, ना ही भूनना। तो वेलकम है आपका Samad's Kitchen में। आज बना रहे हैं हम Samad's Kitchen में लहसुन चिकन। तो यहाँ पर चिकन है कोई 400 ग्राम और इसमें बीच में कट लगा लिया है। कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे उसके ऊपर और डालेंगे थोड़ा सा नमक एक चौथाई चम्मच और साथ में डाल देंगे इसमें मैदा, 1 बड़ा चम्मच मैदा डालेंगे। सब अच्छी तरह से इसको कोट कर देंगे, लपेटेंगे इसमें, अच्छी तरह से मिला दीजिए और झटपट बन जाएगा ये। कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करना है, बहुत आसान है और बहुत यूनिक टेस्ट। तो बस ये चिकन अच्छी तरह से लपेट दिया है सब चीज़ों में और अब चलिए इसको पकाते हैं। तो 1 चम्मच तेल ले लेंगे, तेल को गरम करेंगे, साथ में डाल देंगे हम बटर इसमें। तो ये बटर 1 चम्मच डाला मैंने, बटर के मेल्ट हो जाने देंगे। तो बटर मेल्ट हो गया है। तेल और बटर साथ में डालने से बटर जलता नहीं है। और अब ये चिकन पीसेस इसमें रख देंगे इस तरह से। इस तरह से रखेंगे कि सब जो है तो तली पर लगें, क्योंकि हमें इसको फ्राई करना है और तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे ताकि इसका गोल्डन कलर आ जाए। तो पहले 2-3 मिनट तक एक तरफ फ्राई करेंगे, फिर पलट देंगे सारे पीसेस को और दूसरी साइड भी इसको इसी तरह से फ्राई करेंगे और अच्छा गोल्डन कलर आने तक हमें इसको फ्राई करना है। तो 10 से 12 मिनट तक आप फ्राई करिए। पहले शुरू में तेज़ आंच रखिए, बाद में मीडियम कर लीजिए, लेकिन फ्राई अच्छी तरह से करना है इसको। तो बस चिकन अब हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। देख रहे हैं आप, कलर बदल गया है, प्यारा सा कलर आ गया। अब इसको निकाल लेंगे। उसी कढ़ाई में थोड़ा और बटर डालेंगे। तो ये बटर ऑप्शनल है, आप चाहें तो नहीं भी डाल सकते हैं। और इसमें अब हम ये कुटा हुआ लहसुन है जो कि काफ़ी सारा है और 1 बड़ा चम्मच भर के है, इसको कूट लिया है। महीन नहीं पीसना है, दरदरा रखना है। तो ये लहसुनी चिकन की ये स्पेशलिटी है कि आपको लहसुन को ऐसे ही रखना है। इसको फ्राई कर लेंगे, हल्का सा गोल्डन होगा। थोड़ा सा साथ में नमक डाल देते हैं क्योंकि हमने पहले भी नमक डाला है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। और अब डाल देंगे चिकन, इसके साथ भी इसको पकाएंगे, 2 मिनट तक भूनेंगे। तो ये लहसुन के साथ भी चिकन अच्छी तरह से भुन गया है और अब हम इसमें डाल देंगे पानी गलने के लिए। तो ये करीब 250 एम एल के पानी होगा, हम पानी डाल देंगे ताकि चिकन हमारा अच्छी तरह से इसमें गल जाए। तो देखा आपने, कोई अननेसेसरी आपको मसाले तैयार नहीं करने, कुछ भुनाई नहीं करनी। बस यहाँ पे 20 मिनट हो गए हैं, चिकन अच्छी तरह से गल गया है, पानी सूख चुका है और इसका जो थोड़ा बहुत पानी बचा है उसको भी हम ड्राई कर लेंगे थोड़ा सा। तो ये स्टार्टर रेसिपी है। अब इसमें 3 चम्मच भर के हम क्रीम डाल देंगे। आंच को धीमा रखेंगे, क्रीम को मिलाएंगे।
ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। ऊपर से थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर गार्निशिंग के लिए और डालेंगे। साथ में डाल देंगे कुटी लाल मिर्च और थोड़ा सा हरा कटा धनिया। बस अब इसको ढाँक करके रख देंगे। ढाँक देंगे और धीमी आंच पर सिर्फ एक मिनट पकाएंगे। बस ढक्कन खोला मैंने और ये हमारा चिकन लहसुनी या garlic chicken तैयार हो गया है। बहुत आसानी से झटपट, इतना आसान है कि कोई भी इसको बना सकता है। बैचलर्स रेसिपी है तो ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे अपना फीडबैक कमेंट के ज़रिए दीजिएगा। ऐसे ही मैं रोज़ नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फॉलो करिए इंस्टाग्राम और फेसबुक पर। Thank you.